Welcome class ten. Exercise 1.1 को स्टार्ट करने से पहले थोड़े से हम बेसिक्स जान लेते हैं। एक Euclid division lemma, Euclid division lemma क्या होता है, व्हाट इज इट? अब यूक्लिड तो एक साइंटिस्ट का नाम है, डिवीज़न मतलब तो आप सभी लोग जानते हो, डिवीज़न मतलब डिवाइड करना, और लेमा जो होता है उसको हम स्टेप बोलते हैं। लेमा क्या होता है? स्टेप होता है। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे if A and B are two positive integer, suppose A और बी जो है वो दो पॉजिटिव इंटीजर है, then the then they must satisfy the condition A equal to B Q plus R where zero greater than equal to R greater than B. Example A equal to, for example जैसे हम लेते हैं ए फोर्टी फाइव और बी सिक्स, ठीक है, तो फोर्टी फाइव का फैक्टर जो होगा वो सिक्स, फोर्टी फाइव को सिक्स से अगर तुम डिवाइड करोगे तो क्या मिल जाएगा, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू और थ्री हो जाएगा इसमें। तो इसमें क्या होगा, सिक्स इंटू सेवन, ठीक है ना, जो रिमाइंडर है वो प्लस हो जाता है, प्लस सेवन। समझ रहे हो ना मेरी बात को? हाँ ठीक है। फिर ऐसे ही आपका हो जाता है find H C F of one twenty five and forty five. इसमें एच सी एफ फाइंड करना है वन ट्वेंटी फाइव और फोर्टी फाइव का, तो कैसे करोगे, कैसे करोगे इसको? Simple, one twenty five divided by forty five, forty five से जब डिवाइड करोगे तो तुमको क्या मिलेगा, फोर्टी फाइव टू ज़ा नाइन्टी, फिर तुम्हारा रिमाइंडर जो है वो थर्टी फाइव आ जाएगा। अब थर्टी फाइव को फिर वो जो तुम्हारा क्वोशेंट था जिसे तुम डिवाइड कर रहे थे, तुम्हारा डिविडेंड जो था उसको क्या करोगे, क्वेश्चन बीच में रखोगे, फिर थर्टी फाइव से डिवाइड करोगे, फिर थर्टी फाइव से डिवाइड करोगे तो फोर्टी फाइव को डिवाइड करोगे तो फिर रिमाइंडर आपका टेन बच जाएगा। जब तक कि आपका रिमाइंडर ज़ीरो नहीं हो जाता तब तक आपको डिवीज़न करना है, ठीक है ना। तो लास्ट में क्या होता है, फाइव जो है फाइनली आपको ज़ीरो रिमाइंडर प्रोवाइड करता है। तो क्या हो जाएगा इसका, H C F of one twenty five and forty five is equal to five, इसका एच सी एफ क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, ठीक है ना। Okay, thank you.